अब तक तुमने अपनी class 10th का जितना भी टाइम ज़ाया किया, उस कंडीशंस ने तुम्हें ऐसी पोजीशन पे लाके खड़ा कर दिया है कि अब तुम्हें लग रहा है कि ये जितना टाइम बचा हुआ है, चार पाँच महीने जो मेरे पास बचे हुए हैं, क्या मैं इन चार पाँच महीनों में सही से पढ़ के 95, 97, 98% जो मेरा ड्रीम है वो अचीव हो सकता है या नहीं? तो answer is yes. Last four years में जितने भी स्टूडेंट्स ने इस चैनल से 98, 99% स्कोर किए हैं, उन सब में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स हाफ ईयरली के बाद ही पढ़ते थे, बट वो कुछ अलग करते थे जो 99% स्टूडेंट से अलग होता था। एग्जैक्टली वही बताने वाला हूं इस वीडियो में। बहुत छोटी सी वीडियो है, भले ही टू एक्स पर देखना, but swear to God end तक देखना।
अक्षय के साथ padhle सीनियर्स को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
क्या हाल padhle गैंग, ये वीडियो स्टार्ट करने के ही पहले तो मैं बता रहा हूं कि अगर ये वीडियो एंड तक देख लेते हो, तुम्हारी हाथ में प्रॉपर प्लानर होगा कि मुझे किस दिन क्या पढ़ना है, कैसे करना है, और सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि अभी से क्या करना है। तो बस ये वीडियो एंड तक देखना। एंड रियलिटीज अगर मैं तुम्हें वाकिफ कराऊं तो ये है तुम्हारा class 10th का ग्राफ कि जब हमारे शुरू के दिन होते हैं अप्रैल टू जुलाई वाला, वो हम बिल्कुल बिल्कुल मजे में बिताते हैं क्योंकि वेकेशंस भी आ जाते हैं बीच में, समर वेकेशंस। फिर उसके बाद जो जुलाई अगस्त, ये दो महीना होता है, यहाँ पर हम थोड़े से सीरियस होते हैं। september, October, november एंड december, ये चार महीने सबसे क्रूशियल महीने हैं क्योंकि फेब में हमें बहुत कम टाइम मिलेगा पढ़ने का और बोर्ड एग्जाम्स मिड फेब या मार्च से चालू हो जाएंगे। अब ये जो टाइम हमारे पास है, इसमें कई लोगों का अभी हाफ ईयरली एग्जाम हो चुका है और कई लोगों का हाफ ईयरली एग्जाम चल रहा है। बट हाफ ईयरली वाले के लिए क्या करना है, उसके लिए मैंने तीन वीडियोस प्रॉपर बना करके दी है। इसमें हाफ ईयरली में क्या क्या आएगा पूरा बता दिया है, लिंक वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। यहां तुम्हें सबसे पहली चीज रियलाइज अब तक हो चुकी है कि तुम्हारा टाइम वेस्ट बहुत ज्यादा हुआ है। तुमने पढ़ा तो सब कुछ था, बट जब हाफ ईयरली सामने आया तो तुम्हें मालूम पड़ा कि यार जो भी तुमने पढ़ा है वो सब कहीं ना कहीं तुम भूल चुके हो, वो जितना तुमने पढ़ा वो सब टाइम वेस्ट था। और अब इसी टाइम वेस्ट को अगर बचाना है तो कट द ब्लॉकिंग वुड्स, मतलब जितने भी तुम्हारे रास्ते में ब्लॉकिंग वुड्स आ रहे हैं, जितने भी ऐसे बीच में लकड़ियां आ रही हैं जो तुम्हारा रास्ता रोक रही हैं उस गोल तक जाने का, उन्हें कट करके हटा दो। मेजरली तीन। नंबर वन, हाफ ईयरली, कि हाफ ईयरली के लिए कई लोग क्या करेंगे कि अब जल्दी जल्दी से कुछ चैप्टर्स पढ़ने लग जाएंगे और उसके चक्कर में जो चैप्टर्स उन्हें आते भी थे वो भी नहीं सही से रिवाइज करेंगे। तो हाफ ईयरली के लिए प्रिपेयर इस तरह से करो कि जो चैप्टर्स तुम्हें आते हैं उन्हें अच्छे से पढ़ के जाओ, ताकि तुम चेक कर पाओ कि जो चैप्टर्स तुम्हें आते हैं उनमें से कितने क्वेश्चंस तुम्हारे बन रहे हैं, क्योंकि हाफ ईयरली का कोई मार्क्स तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में ऐड नहीं होगा। नंबर टू, फॉरगेटिंग कर्व। कई सारे लोग पढ़ते हैं फिर बाद में भूल जाते हैं। ये होता है फॉरगेटिंग कर्व को बीट ना कर पाने की वजह से, जैसे तुमने अपनी क्रश को बीट नहीं किया।
In terms of manipulation. Well, यहां पर तुम class 10th में तुम सब कुछ बीट कर सकते हो। फॉरगेटिंग कर्व को कैसे बीट करना है ये मैं तुम्हें डिटेल में बता रहा हूँ हमारे Telegram चैनल पे डेली वॉइस मैसेजेस के थ्रू। तो Telegram चैनल padhleAkshay नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन जरूर कर लेना। देन थर्ड चीज आती है प्रोक्रेस्टिनेशन। कि हमें सब कुछ पता होता है कि हमें पढ़ना क्या है, कैसे पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, यूट्यूब से, Telegram से, इंस्टाग्राम से, वेबसाइट I went YouTube से, कोचिंग से एंड स्कूल से। बट हम फिर भी नहीं पढ़ते हैं बिकॉज ऑफ प्रोक्रेस्टिनेशन। हम सोचते हैं कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, बट कभी भी नहीं कर पाते। हम मार्केट जाते हैं, नई नई बुक्स खरीद लेते हैं, वो बुक्स लगाने भी बैठ जाते हैं, बट एक चैप्टर दो चैप्टर के बाद वो बुक्स आराम से हमारे शेल्फ पे रेस्ट कर रही होती है।
और सिर्फ वो बुक नहीं रेस्ट कर रही है, तुम अपना पेरेंट्स का हार्ड अर्न्ड मनी वेस्ट कर चुके हो। लिटरली जो भी बुक तुमने मार्केट से खरीदी, तुमने ये तक नहीं चेक किया कि क्या वो cbse के करिकुलम पे बेस्ड है। ये है cbse का करिकुलम, इसका लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। खुद देखो, जब cbse ने बोला कि सारे के सारे क्वेश्चन इस बार बोर्ड एग्जाम में डिवाइडेड रहेंगे 20 30 50 रेशियो में, 20% ऑब्जेक्टिव, 30% सब्जेक्टिव एंड 50% Competency based questions. तो क्या तुम्हारी बुक में भी हर चैप्टर में क्वेश्चंस इस रेशियो में डिवाइडेड हैं? कमेंट करके बताना जो भी बुक तुम फॉलो कर रहे हो, येस या नो। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कि तुम्हारा एक भी रुपए वेस्ट ना हो, ऐसी बुक खरीदो जो cbse का रेशियो फॉलो करती हो, और ऐसी बुक खरीदो जिसके बाद तुम्हें कोई दूसरी बुक ना खरीदनी पड़े, यानी सैंपल पेपर अलग से ना खरीदने पड़े। हमने बना दी 75 डेज चैलेंज बुक्स। इन बुक्स में सारा कंटेंट सबसे पहले तो डे वाइज शेड्यूल्ड है, कब तुम्हें कितना पढ़ना है ये सब कुछ लिखा हुआ है, किस दिन कितना टॉपिक, फिर डे 2 में कितना, डे 3 में कितना, इस तरह डे वाइज करते करते 70 डेज में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। एंड रेस्ट 5 डेज में तुम कर रहे होगे सैंपल पेपर्स। और तो और एक एक चैप्टर डिवाइडेड है 20 30 50 रेशियो में। अपने सामने देखो, यह है 20% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जितने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, फिर 30% सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जितने इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं जिसमें पीवाईक्यूज भी हैं, फिर 50% Competency बेस्ड क्वेश्चन, यानी all type of competency based questions from this chapter are given in a single book. और तो और इसी बुक में लास्ट में तुम्हें 2024 के क्वेश्चन आंसर्स और सैंपल पेपर्स भी मिल जाएंगे। और ये सबसे ज़्यादा लो कॉस्ट बुक है इस समय मार्केट में। ट्रिपल नाइन में तुम्हें बंडल मिलता है 3 बुक्स का, मैथ्स, साइंस, सोशल साइंस, यानी 333 में तुम्हें एक बुक मिल रही है जो कि एक वर्थ इट बुक है। इसके अलावा कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर तुम इस साल 10th का बोर्ड एग्जाम देने वाले हो।
बात तो सही है।
Now moving on to the next thing कि तुम वो सारे स्टूडेंट से 99% स्टूडेंट से अलग कैसे हो सकते हो। 1% कैटेगरी में आना है तो ये तीन चीज अभी से फॉलो करना शुरू कर दो। एनालिसिस कि हमेशा अपने हाफ ईयरली के रिजल्ट जो ऐसे भी आए हैं उन्हें लेकर रोने से अच्छा कि एनालिसिस करो कि तुम्हारा कौन से सब्जेक्ट में, कौन सा चैप्टर में, कौन सा टॉपिक वीक है। इस तरह का एक फ्लो चार्ट बनाओ। ये रहा सब्जेक्ट, चैप्टर का नाम और चैप्टर के टॉपिक्स। ये टॉपिक्स उठा सकते हो ncert से, और उसमें कौन सा टॉपिक का क्वेश्चन तुम्हारा गलत हुआ या कौन सा टॉपिक वीक है। ऐसा एक एनालिसिस चार्ट बनाओ जब भी तुम्हारा हाफ ईयरली का रिजल्ट आ जाए, एंड मुझे कमेंट करके बताओ कि कौन सा टॉपिक सबसे ज्यादा वीक है। देन दूसरी चीज, जब भी जो चैप्टर पढ़ो उसके बाद एक ब्लैंक शीट उठाओ ए फोर साइज और उसकी दोनों साइड का यूज करते हुए कम से कम शब्दों में, फ्लो चार्ट्स में, कीवर्ड्स में उस चैप्टर को समराइज करके लिखो। इससे एक्टिव रिकॉल करोगे, पुश आउट जब करोगे पेपर पे, तो तुम सच में सच में वो चैप्टर का फॉरगेटिंग कर्व बीट करोगे लॉन्ग टर्म में, अगर इसको एक डेली प्रैक्टिस बनाते हो तो। जितना इंपॉर्टेंट पुल आउट है उतना इंपॉर्टेंट पुश आउट भी है। नाउ थर्ड चीज तुम ये कर सकते हो कि तुम्हें खुद भी पता है कि तुमने ncert अच्छे से नहीं पढ़ी है, in most cases social science की तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ी है, तो सोशल साइंस के ncert अच्छे से पढ़ना, और इंग्लिश का तो कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि इंग्लिश के लेटेस्ट एनिमेटेड लेक्चर्स आ रहे हैं, बहुत क्वालिटी एनिमेशन है, लिंक प्लेलिस्ट के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर वो वीडियो जरूर देखना।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
एंड फाइनली आई स्वेयर, जितनी भी चीज़ें इस वीडियो में बताई है अगर उसको फॉलो करते हो सिर्फ एक पर्पस के लिए, नॉट बिकॉज कि 95, 97, 98 मार्क्स आ जाएं, वो तो आएंगे ही आएंगे, but for your parents smile. Class 10th first stage होता है अपने पेरेंट्स को प्राउड फील करवाने का, तो प्लीज़ वो अपॉर्चुनिटी मिस मत करना। 75 डेज बुक डिस्काउंट प्राइस पे मिल रही है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके परचेज करना एंड नोटिफिकेशन छेड़ देना कि अगली कोई वीडियो मिस ना हो। एंड देन जाना, जा पढ़ ले।